और मेरे भाइयों, क्या हाल है? सब बढ़िया है ना? देखो, आज हम बात करने वाले हैं सैमसंग के पांच Upcoming Smartphones के बारे में, because ये फ़ोन्स बहुत जल्द लॉन्च हो सकते हैं और इनमें से कुछ स्मार्टफोन्स ऐसे हैं जो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगे हैं। जिस फ़ोन में मैं पर्सनली सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ वो है Samsung S20 Lite। ये सैमसंग S10 Lite का सक्सेसर होने वाला है। अब आज आइस यूनिवर्स ने, ये एक बहुत ही फेमस लीकस्टर है और इनका ट्वीट आया आज सामने और उसमें पता चला कि Samsung S20 fan edition Qualcomm Snapdragon 865 के साथ क्वार्टर फोर में ये फ़ोन लॉन्च हो सकता है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ सुपर एमोलेड डिस्प्ले में आपको देखने को मिलेगी और IP68 dust और वाटर रेसिस्टेंट भी होगा ये phone. Last month South Korea से भी एक रिपोर्ट सामने आई थी जहां पे क्लियरली मेंशन था कि Samsung Galaxy Note 20 series के बाद अक्टूबर में ये फ़ोन सैमसंग लॉन्च कर सकता है और ऐसा एक्सपेक्टेड है कि इंडिया में ये फ़ोन Samsung S20 Lite के नाम से लॉन्च होगा, because कुछ टाइम पहले गीक बेंच पे भी ये फ़ोन लिस्ट हुआ था और यहाँ पे मॉडल नंबर था S M G seven eighty one B और यहाँ पे आप देख सकते हो स्नैपड्रैगन 865 मेंशन्ड है सिक्स जी बी रैम के साथ। और मैं पर्सनली काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस फ़ोन को लेके because Samsung बहुत ही कम स्मार्टफोन्स लॉन्च करता है इंडिया में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन प्रोसेसर्स के साथ। आपका क्या ओपिनियन है आप कमेंट्स में बता सकते हो। अब गाइस Samsung S20 Lite के लॉन्च से पहले सैमसंग ने कंफर्म कर दिया है कि फिफ्थ अगस्त को सैमसंग गैलेक्सी अनपैक इवेंट में Samsung Note 20 और Note 20 Ultra लॉन्च होने वाले हैं। ग्लोबली लॉन्च हो रहे हैं बट अगस्त एंड में आपको ये दोनों फोन्स इंडिया में भी देखने को मिल जाएंगे। एन बी टी सी सर्टिफिकेशन इन दोनों फोन्स को मिल चुकी है और ऐसा एक्सपेक्टेड है कि इंडिया में यार ये फोन्स एक्सिनोस 990 के साथ देखने को मिलेंगे। मैं पर्सनली चाहता था कि इंडिया में भी इस बार Samsung Note 20 सीरीज में यूरोप की तरह क्वालकॉम का प्रोसेसर देखने को मिले, फिर चाहे वो स्नैपड्रैगन 865 के साथ ये लॉन्च करते हैं या फिर स्नैपड्रैगन 865 प्लस के साथ, बिकॉज एक्सिनोस 990 तो हम ऑलरेडी Samsung S20 सीरीज में भी देख चुके हैं और एक्सिनोस के प्रोसेसर थोड़े से हीट होते हैं। आप चाहो तो अपना फीडबैक भी शेयर कर सकते हो सैमसंग इंडिया को ट्वीट करके, हैशटैग नो मोर एक्सिनोस, ये हैशटैग यूज कर लेना। और जहां तक रही बात नोट 20 की, तो ऐसा एक्सपेक्टेड है कि जो Samsung Note 20 होगा वो 25 वॉट की चार्जिंग सपोर्ट करेगा और बॉक्स के अंदर आपको 25 वॉट का चार्जर भी मिल जाएगा। लेकिन जो Note 20 Ultra होगा वो 45 वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करेगा, लेकिन बॉक्स के अंदर 45 वॉट का चार्जर मिलेगा या फिर नहीं, ये फिलहाल कंफर्म नहीं हुआ है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से कि अगर इंडिया में Samsung Note 20 Exynos 990 processor के साथ ही लॉन्च होता है तो Samsung S20 जो फिलहाल 70,000 रुपीज़ का अवेलेबल है, इस फोन का प्राइस ड्रॉप डेफिनेटली देखने को मिलेगा, बिकॉज हर साल यही होता है। जब S10 भी आया था तो उसका प्राइस पहले ज़्यादा था, जैसे ही Note 10 लॉन्च हुआ तो S10 का प्राइस भी 10 से 15 हज़ार रुपये कम हो गया था। तो अगर आप कोई फ्लैगशिप फ़ोन परचेज करने का सोच रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अगस्त एंड या फिर सितंबर तक वेट कर लो, आपको S20 पे भी प्राइस कट देखने को मिल जाएगा। अब गाइस नेक्स्ट फ़ोन है हमारी इस लिस्ट में Samsung M51। ये फ़ोन रिसेंटली ही ब्लूटूथ SIG सर्टिफिकेशन के ऊपर अपीयर हुआ था और इसके काफ़ी मतलब स्ट्रॉन्ग रूमर्स आ रहे हैं कि ये फ़ोन क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 675 या फिर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 730 के साथ लॉन्च हो सकता है इंडिया में।
फोर थाउज़ेंड एम एच की बैटरी फिलहाल सामने आई है, बट मुझे लग रहा है कि ऐसा नहीं होगा, मतलब ये सिर्फ अभी लीक सामने आ रहे हैं। रेयर साइड पे ट्रिपल कैमरास का सेटअप होगा। सबसे ज़्यादा डाउट है इस फोन में कि आपको जो डिस्प्ले मिलेगी वो होगी तो full H D plus, corner पे एक छोटा सा पंच होल भी होगा, बट ऐसे लीक सामने आए हैं कि इसमें I P S L C D display भी हो सकती है सुपर एमोलेड की जगह। और जब से 16,500 में Samsung A twenty one S launch हुआ है ना I P S sorry T F T display के साथ, तब से ऐसा लगता है कि सैमसंग मतलब कुछ भी कर सकता है। तो इसके ऊपर कुछ स्ट्रॉन्ग रूमर्स जब सामने आएंगे तब और बात करेंगे डिटेल में। फिलहाल मैं चाहता हूं कि काश Samsung M51 में Qualcomm Snapdragon 730 अगर देखने को मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा। अब गाइस फाइनली अगर बात करें इस लिस्ट के लास्ट फ़ोन की तो वो है Samsung M31s, और ऐसा एक्सपेक्टेड है कि ये फ़ोन आपको सिक्स अगस्त को अमेजोन पे देखने को मिल जाएगा, मतलब इसकी सेल स्टार्ट हो जाएगी सिक्स अगस्त को और जुलाई एंड में ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च होने वाला है। गीक बेंच पे जब ये फ़ोन अपीयर हुआ था तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन था कि इस फ़ोन में वही सैमसंग का पुराना Exynos nine six double one octa core processor देखने को मिलेगा और उसमें सिक्स जी बी रैम होगी। बाकी बैटरी एक्सपेक्टेड है कि इस फ़ोन में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की देखने को मिलेगी। सुपर एमोलेड डिस्प्ले होगी फुल एच डी प्लस। फर्क सिर्फ इतना होगा वो जो छोटा सा पंच होल है वो इस बार कॉर्नर की जगह सेंटर में होगा, जैसा कि हम ऑलरेडी सैमसंग A51 में भी देख चुके हैं। आप इस फोन को लेके कितना एक्साइटेड हो आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हो। ऐसा एक्सपेक्टेड है कि इस फोन का जो प्राइस है वो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से कम होने वाला है। रेयर साइड पे 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरास का सेटअप देखने को मिलेगा और मतलब स्पेक्स काफ़ी सिमिलर हैं जो हम ऑलरेडी M21 और M31 में देख चुके हैं। बस जो हाइप क्रिएट हो रही है वो इस फोन के कैमरा को लेके हो रही है कि बजट प्राइस सेगमेंट के जो बाकी फोन्स हैं उससे बेटर परफॉर्म करेगा इस फोन का कैमरा। अब इस बात में कितनी सच्चाई है वो तो खैर टेस्ट करके ही पता चलेगा। प्रोसेसर पुराना है तो ISP भी ऑलमोस्ट सेम ही देखने को मिलेगी, तो मुझे नहीं पता कि इमेज पोस्ट प्रोसेसिंग के थ्रू सैमसंग कितना कैमरा को इंप्रूव कर सकता है। तो गाइज ये थे कुछ पांच फोन सैमसंग के। इन सभी में से आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग कौन सा फोन लगा आप नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना, because आपका फीडबैक मैं हमेशा ही कहता हूँ कि काफ़ी ज़रूरी है। कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगे तो दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो और वीडियो को लाइक भी कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then you guys have a great day.